Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम Result के बाद में क्या कट ऑफ रह सकती है mbbs और bds दोनों कोर्सेज के लिए। हालाँकि मैं mbbs की कट ऑफ कल के वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी उन स्टूडेंट के लिए दोबारा से बता देता हूँ जिनको कल का वीडियो नहीं मिला है। तो हम यहाँ Result के बाद एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इस बार cut off all India rank high रहा है तो कट ऑफ भी हाई रहने की पॉसिबिलिटी है। तो एक बार mbbs का मैं आपको कट ऑफ बता देता हूँ Result के बाद में। तो UR category की बात करें first round की 615, second round 610, mop up round 606 और stray vacancy round 605। EWS 611 first round, second round 606, mop up round 605, stray vacancy round 604। OBC 613, second round 609, mop up round 606, stray vacancy 605। SC category first round 500, second round 483, mop up round 478, stray vacancy round 475। ST category 476 first round, second round 465, mop up round 447 और stray vacancy round 445 हो सकती है। तो ये चार राउंड होते हैं mbbs के लिए all india quota 15% के लिए, जिनकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ इस प्रकार से रह सकती है। अब हम बात करेंगे bds की कट ऑफ के बारे में, क्योंकि bds के पाँच राउंड होते हैं तो bds की कट ऑफ लो जाती है लास्ट राउंड में। तो यहाँ पर हम bds की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। तो bds की कट ऑफ बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, ayush, veterinary सभी की बुक अवेलेबल है और इसमें 2023 के लिए चॉइस लिस्ट दी गई है, बॉन्ड्स की डिटेल दी गई है, कैटेगरी वाइज, राउंड वाइज चार साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है। state quota की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी है और इसमें state quota की बुक में ओपन स्टेट के बारे में समझाया गया है, उसकी fees के बारे में, कट ऑफ के बारे में सब कुछ समझाया गया है। मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब बात करें हम bds की कट ऑफ के बारे में, तो UR category की first round के लिए 590 कट ऑफ रह सकती है, second राउंड के लिए 580 रह सकती है, mop up round के लिए 570, stray round वन के लिए ट्रिपल फाइव और स्ट्रे राउंड टू के लिए 500। इसके पाँच राउंड होते हैं। तो लास्ट राउंड की जो कट ऑफ होती है वो काफी डाउन जाने की पॉसिबिलिटी रहती है bds course के लिए। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो first round 585, second round 568, mop up round 565, stray round one 550 और stray round two 495 cut off रह सकती है। ओबीसी कैटेगरी bds के लिए 585 first round, second round 575, mop up round 560, stray round 548, stray round two 475, यानी 475 स्ट्रे राउंड टू में कट ऑफ रह सकती है। एससी कैटेगरी की बात करें first round 475, second round 450, third round 430, stray 1 415, stray 2 355। ST category 425 first round, second round 410, mop up round 385, stray 1 350 और स्ट्रे 2 में काफी डाउन जाती है, 250 से भी डाउन जा सकती है क्योंकि ये लास्ट राउंड होता है और इसके 5 राउंड कंडक्ट होते हैं bds और बीएससी नर्सिंग के लिए। तो ये मैंने आपको mbbs और bds दोनों की कट ऑफ बता दी है। एयर और Marks का जो ऑल इंडिया रैंक और Marks का जो यहाँ पर कैलकुलेशन है, यहाँ मैंने आपको बता दिया कितने Marks पर कितने ऑल इंडिया रैंक है। फिर भी आप देख सकते हैं एनटीए ने जो नोटिस दिया है उसके अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हैं कौन से Marks पर कितनी रैंक गई है इस साल के लिए। तो ये जानकारी थी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, mbbs और bds दोनों कोर्सेज के बारे में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेकर के आते रहते हैं। mbbs रिलेटेड भी हमारे चैनल पर इंफॉर्मेशन मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को जरूर लाइक करें और वीडियो को शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट को इसका फायदा हो सके। तो मिलेंगे नए अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।